Samadhan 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 Samadhan. समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान, स्वयं के संग सर्व का वो दिल से करे सम्मान। कहता है ये Samadhan Samadhan Samadhan. समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान, स्वयं के संग सर्व का वो दिल से करे सम्मान। कहता है ये Samadhan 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 Samadhan. तनाव मन मुटाव की अगन से स्वयं तू संभल ले, है इसी में शान। दूरियां दरारे मिटाए मन से, जीवन बन जाएगा खुशियों की खान, खुशियों की खान। कहता है ये Samadhan Samadhan Samadhan.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल मित्रों, स्वागत है आप सभी का Samadhan कार्यक्रम में एक बार पुनः। मित्रों, एक सन्यासी नदी के किनारे बैठे हुए रोज ही चिल्लाया करते थे, आवाज़ दिया करते थे कि जो चाहोगे सो पाओगे, जो चाहोगे सो पाओगे। गांव के लोग वहां से गुजरा करते थे, लेकिन उन्हें लगता था कि कोई पागल सन्यासी है, पता नहीं क्या कहता रहता है, इसका मतलब क्या है। एक बार दूसरे गांव का एक युवक वहां से गुजर रहा था। वो सन्यासी के पास पहुंचा और कहा कि आप कहते हैं कि जो चाहोगे सो पाओगे, तो क्या मैं जो चाहता हूँ वो मुझे मिल सकता है? तो सन्यासी ने पूछा, पहले ये बताओ कि तुम चाहते क्या हो? युवक ने कहा कि मैं जिस भी क्षेत्र में कदम रखूं वहां मुझे सफलता प्राप्त हो, ऐसा मैं चाहता हूं, चाहे वो पारिवारिक क्षेत्र हो, सामाजिक क्षेत्र हो, राजनैतिक क्षेत्र हो या धार्मिक क्षेत्र हो, जहां भी मैं कदम रखूं सफलता मेरे कदम चूमे।
सन्यासी ने कहा कि ज़रूर ऐसा हो सकता है, मैं तुम्हें एक अनमोल हीरा और एक बेशकीमती मोती देता हूँ। उन्होंने उसका हाथ लिया और एक हाथ में कुछ देते हुए कहा कि ये है तो कुछ नहीं, लेकिन इसे संसार का सबसे अमूल्य हीरा कहते हैं, ये समय है। तुम समय को कभी भी व्यर्थ मत गंवाना। जो समय को पूरी तरह सदुपयोग करता है, सही सही उसका इस्तेमाल करता है, वो जीवन में सफलता अर्जित करता है। और दूसरा हाथ लिया और कहा कि ये मैं तुम्हें बेशकीमती मोती दे रहा हूँ, ये मोती है धैर्य। जब कभी बहुत मेहनत करने के पश्चात भी तुम्हें सफलता ना मिले तो इस मोती को धारण कर लेना, क्योंकि जहाँ धैर्य रूपी मोती है वहाँ सफलता एक ना एक दिन अवश्य प्राप्त होती है। तो ये दोनों हीरे और मोती यदि तुम जीवन में धारण करके रखोगे तो निश्चित रूप से जिस क्षेत्र में भी तुम कदम रखोगे वहाँ तुम्हें सफलता प्राप्त होगी। वो युवक इन दोनों हीरे और मोती को लेकर के आगे बढ़ा और जीवन में बहुत सफल हुआ। मित्रों, आज Samadhan की ओर से ये दोनों सौगात आप तक पहुंचा रहे हैं। सचमुच बहुत ही सुंदर सौगात है ये हीरा और मोती, जो समय को मूल्य देता है और अपने जीवन में धैर्य को धारण करके रखता है। सफलता उनके कदम अवश्य चूमती है। हमारी शुभकामना है कि सफलता आपके साथ साथ बनी रहे, आपके कदम चूमती रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आइए आज के Samadhan की शुरुआत करते हैं। भ्राता जी का स्वागत करते हैं। भ्राता जी, बहुत बहुत स्वागत है।
Thanks.
हमारे ऋषि मुनियों ने भ्राता जी बहुत ही सुंदर सीख हमें दी है, यदि हम जीवन में ले आए तो सच में सफलता प्राप्त अवश्य होगी।
हाँ, समय और धैर्य सचमुच हीरे मोती हैं।
जी।
और हम ये देखते हैं कि संसार में बहुत सारे लोग सफलता तो चाहते हैं पर समय को मूल्य नहीं देते। समय छोटी छोटी बातों में, छोटे छोटे विचारों में, आजकल के टीवी, इंटरनेट, मोबाइल पे लगाते रहते हैं और फिर चाहते हैं कि हमें मनचाही सफलता मिले। तो समय को नष्ट करने वालों को ये एक बहुत बड़ा नुकसान होता है कि जब समय आता है उनकी सफलता का, समय तब उन्हें धोखा दे देता है। और बहुत लोग ये अनुभव सुनाते ही हैं कि हम सीए की परीक्षा दे रहे, फाइनल 10 बार दे चुके हैं, एक नंबर से रह जाते हैं। जब मैं ये सुनता हूँ तो आज भी किसी का फोन था तो मुझे लगता है कि देखो एक नंबर से, ये वही है कि समय को बहुत नष्ट कर दिया। अब जब उचित समय आया, जब उनका कैरियर सुंदर बनाने का समय था, तब समय ने उनको धोखा दे दिया।
जी जी।
तो ये समय सचमुच बहुत कीमती चीज है। भगवान के महावाक्यों में तो हम सबके लिए हमारा एक एक मिनट साल के बराबर है, यानी एक एक मिनट के समय में हम बहुत बड़ी कमाई कर सकते हैं। लोग इस अलौकिक कमाई को बहुत कम समझ पाते हैं। सचमुच जिस व्यक्ति को जीवन में सफलता चाहिए वो समय का सदुपयोग करे, समय को उन चीज़ों में यूज करे, उस स्टडी में यूज करे जो उसके लिए आवश्यक है। समय को उन टैलेंट्स को बढ़ाने में, विकास करने में यूज करे जो उसको निरंतर आगे बढ़ने में मदद करेंगे।
हुँ, हुँ।
हमारी क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त चीज़ है अंदर की, टैलेंट्स भी और कुछ और विशेषताएं भी। जैसे जो व्यक्ति अपनी जिम्मेदारियों के प्रति सतर्क है और डेडिकेटेड है वो कभी भी पीछे नहीं रह सकता। मेरे पास एक ऐसे युवक का उदाहरण है जिसने इंजीनियरिंग किया सेकंड क्लास से। वो व्यक्ति बड़ा जेंटल लड़का, कंपनी में नौकरी पे गया, 12,000 की नौकरी पे रखा।
हुँ, हुँ।
हमने उसको समझाया, don't worry, 12,000 का महत्व नहीं, तुम्हें एक जॉब मिली है, अब तुम्हारा समय है, तुम जो कार्य मिले उसको इतना सिंसियरली और डेडिकेशन की भावना से करना कि जो कंपनी के मालिक हैं उन तक खुशबू पहुंचे तुम्हारी।
हुँ, हुँ।
और यही हुआ, एक साल हुआ होगा, सैलरी उसकी तुरंत 21,000 हो गई है।
हुँ, हुँ।
और मालिक ने पता क्या कहा, लड़का हीरा है।
<chuckles>
और कहा, ये भी कहा, हमें ऐसे कुछ हीरो की जरूरत है, आपको कहीं मिले तो हमें अवश्य दे देना।
जी, जी।
तो देखिए, उस डिग्री का और उस परसेंटेज का कोई महत्व नहीं, कर्म क्षेत्र पर मनुष्य कैसा है उसका बड़ा महत्व है।
हुँ, हुँ, हुँ।
इसलिए समय, यही बात उसने कही कि जब से वो ड्यूटी पर आता है समय जरा भी वेस्ट नहीं करता और सब चले जाते हैं उसके बाद तक भी काम करके घर जाता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो छाप पड़ गई एक बहुत अच्छी, और ये उसका संस्कार है।
जी, जी।
वो मालिक ने अच्छी तरह से उसका निरीक्षण करा लिया कि ये व्यक्ति ऐसा नहीं कि प्रमोशन पाने के लिए या हमें खुश करने के लिए ये कर रहा है, लेकिन उसका संस्कार ही ये है कि वो अपने कर्तव्यों के प्रति पूरी तरह से सचेत है।
हुँ, हुँ।
तो बहुत ही सुंदर बात है और यही बात धैर्य की है।
जी, जी।
इसमें तो बहुत कुछ कहा जा सकता है। जब मनुष्य को थोड़ी भी असफलता मिलती है तो वो अपना धैर्य खो बैठता है। बिजनेस के क्षेत्र में लोग जाते हैं, सफल नहीं हो पाते, निराश होकर बैठ जाते हैं। नौकरियों के क्षेत्र में इंटरव्यू देते हैं, एक बार, दो बार, तीन बार सफलता नहीं हुई, बेचारे निराश होकर छोड़कर बैठ जाते हैं कि शायद हमारा भाग्य ही ऐसा है। लेकिन धैर्यवत रहने से हम अपना एक नया मार्ग निकाल सकते हैं। जो व्यक्ति धैर्यवत है उसकी बुद्धि बहुत अच्छी तरह से वर्क करती है और नए नए मार्ग मनुष्य को दिखाती रहती है।
हुँ, हुँ।
इसलिए सफलता के मार्ग पे निरंतर आगे बढ़ने के लिए इन दोनों हीरे और मोतियों की सचमुच सबको बहुत जरूरत है।
जी, जी, जी। एक बात धैर्य के लिए बेहतर जी, कई लोग कहते हैं कि धैर्य बहुत अच्छी चीज़ है, हमें सफलता भी देती है, लेकिन आखिर ये कब तक हम रखें, क्योंकि कई बार व्यक्ति टूट सा जाता है सब्र रखते रखते भी कि सफलता नहीं दिखाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं उसके अंदर की जो एक चाहना है, एक स्वप्न है, वो टूटता हुआ प्रतीत होता है।
बिल्कुल सत्य है, लेकिन जो मनुष्य समय का सदुपयोग कर रहा है, जो मनुष्य अपनी आंतरिक शक्तियों को और योग्यताओं को बढ़ाने का निरंतर अभ्यास कर रहा है और साथ में और जैसे स्टडी कर रहा है, अभी उसको ये समझ में आ ही जाता है कि असफलता के कारण क्या हैं, उन कारणों को भरने में जो समय का सदुपयोग कर रहा है उसे ज़्यादा धैर्य की जरूरत नहीं पड़ती, जल्दी उसे सफलता प्राप्त हो जाती है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन एक आध साल का धैर्य कोई लंबा धैर्य नहीं है, ये बहुतों को रखना ही पड़ता है।
हम्म।
और भी भिन्न भिन्न फील्ड में, न केवल नौकरी पाने के लिए, नौकरी मिल गई फिर प्रमोशन की बात है, सफलता का क्षेत्र तो बहुत विशाल है ना, हर कदम पर सफलता की मनुष्य को जरूरत है।
हम्म। पूरे जीवन भर का। <chuckles> जी, जी, जी।
अभी हम स्टेशन पर जा रहे, हमारी ट्रेन न छूट जाए, ये भी सफलता है।
हम्म। <chuckles>
रास्ते में जाम लगा हुआ था, हम सोच रहे थे आज तो ट्रेन गई और हम इधर ही रह गए, अब वो जाम भी निकल जाए और हम टाइम पे पहुंच जाए, ये भी सफलता है।
जी। जी।
खाना हम अच्छा खा लें, हमें कुछ बीमारी हुई है, डॉक्टर हमें ट्रीट करने में सफल हो जाए, सफलता तो हर कदम पे है। तो थोड़ा सा धीरज हर जगह मनुष्य को आवश्यक होता है और धैर्यवान व्यक्ति बहुत रॉयल हो जाता है, वो अपने मन को डिस्टर्ब नहीं करता, उसको विचलित नहीं करता, वो परेशान नहीं होता, उसके चित्त में भावना रहती है ठीक है आज नहीं तो कल हम इस मंजिल पर अवश्य पहुंचेंगे।
जी। हम्म। जी, जी। हाँ, हाँ। हाँ। भ्राता जी, ये आए कैसे? क्योंकि है तो बहुत ही सुंदर और बहुमूल्य मोती, अच्छा भी लगता है सुनने में भी और सारे को लगता है कि ये धारण भी होना चाहिए, लेकिन आए कैसे? क्योंकि अधैर्यता आजकल हर किसी के जीवन में दिखाई तो देती ही है।
सचमुच आजकल हर व्यक्ति, विशेषकर युवक, हर चीज तुरंत चाहता है।
हम्म।
इलेक्ट्रॉनिक्स का जमाना भी है, उसे सब कुछ वहाँ तुरंत मिल रहा है, तो उसकी मेंटेलिटी भी ऐसी हो जाती है कि सब कुछ जल्दी जल्दी मिले।
जी, जी।
अब उसने पढ़ाई की है तो जल्दी जल्दी रिजल्ट आ जाए और बहुत कुछ जो कुछ किया है वह फटाफट जो वो चाहता है वो हो जाए।
हम्म।
लेकिन इसको धारण करने के लिए हमारी स्पिरिचुअलिटी में तो बहुत अच्छे साधन हैं। देखिए सीधी सी बात है, मन की स्पीड फास्ट है, इसलिए धैर्य मनुष्य धारण नहीं कर पाता है। मन की इस स्पीड को यदि स्लो डाउन कर दिया जाए तो स्वतः ही धैर्यता उसमें आ जाएगी, रॉयल्टी आ जाएगी और वो एक बहुत सुखपूर्वक वेट कर सकेगा, सुखपूर्वक, क्योंकि वेट करना बड़ी भारी काम है।
हम्म।
उसको 10 मिनट भी 10 घंटे के बराबर प्रतीत होते हैं। <laughs> हम देखते हैं स्टेशन पर खड़े होते हैं, अब गाड़ी तो सामने से ट्रैक पर ही आएगी, लेकिन लोग मुड़ मुड़ कर देखते रहते हैं कहीं दूर से इंजन आता हुआ दिखाई तो नहीं दे रहा है, जबकि वहीं आने वाली है, फिर भी एक धैर्य का भाव बना रहता है।
जी।
तो इसके लिए परम आवश्यक है हमारे Rajyoga में कि हम स्वमान की प्रैक्टिस बढ़ाएं।
एक और प्रैक्टिस Rajyoga में है अशरीरी होने की। मैं आत्मा हूँ, यहाँ इस देह से न्यारी हूँ, मैं शांत स्वरूप हूँ।
हुँ, हुँ।
जैसे ही हम देह से डिटैच होते हैं, हमारे संकल्पों की स्पीड धैर्यवत हो जाती है, जीवन में धैर्य आ जाता है, एक सुखद फीलिंग सहित धैर्य आता है।
हुँ,
और ऐसे स्वमान की प्रैक्टिस, मान लो हम स्वमान की प्रैक्टिस कर रहे हैं, मैं एक महान आत्मा हूँ, इस सृष्टि पर मैं ऑर्डिनरी ह्यूमन बीइंग्स की तरह नहीं हूँ, मेरे कर्तव्य भी महान हैं, मुझे अपने संकल्प भी महान रखने हैं, मुझे बोल भी वरदानी बोलने हैं क्योंकि मैं महान हूँ, मेरे कर्म भी मेरी महानताओं की झलक अवश्य दिखानी चाहिए।
हुँ, हुँ।
तो ये सब चिंतन उसके संकल्प की गति को धीमा कर देता है और वो धैर्यवत होने लगता है।
जी।
तो दो प्रैक्टिस बहुत आवश्यक है।
जी, जी, जी। मतलब इसके लिए Rajyoga का अच्छा अभ्यास करना ही होगा। कल ही भ्राता जी चूँकि सफलता की बात चल रही है, एक फ़ोन कॉल आया था, एक बहन का फ़ोन था, लगभग 30 वर्ष की उम्र थी उनकी। वो कह रही थी कि अब मेरी लाइफ में इतनी असफलता मुझे मिली है, जहाँ-जहाँ मैंने अप्लाई किया वहाँ से मुझे इतनी सफलता मिली है कि अब मैंने ये मान लिया है कि मुझे सफलता नहीं मिलेगी। इस चीज़ को उसने स्वीकार कर लिया। तो मैंने बहुत समझाने की कोशिश की कि यदि आप ऐसा मान लेंगे तो आगे तो आप प्रोग्रेस नहीं कर पाएँगे। फिर भी वो काफ़ी हद तक इस बात से अपने आप से ही संतुष्ट हो गए थे कि अब शायद मेरी लाइफ में सफलता नहीं होगी। ऐसी जो हार मान चुके हैं उनके लिए क्या सूत्र देंगे?
हाँ, देखिए, हार मानने वाले तो बहुत हैं संसार में।
जी।
कभी कभी ऐसा होता है कि एक व्यक्ति एक फील्ड में सफल होना चाहता है, मान लो एक बिजनेस का फील्ड उसने चुना है, लेकिन हो सकता है इस विश्व के ड्रामा में या सिंपल भाषा में कहें उसके भाग्य में उस फील्ड में जाना संभव न हो।
हुँ, हुँ।
वो अगर दूसरे फील्ड में जाएगा तो बहुत अच्छी सफलता उसको मिल जाएगी, इसलिए वो मार्ग रुक रहा है उसका।
हुँ।
तो ऐसे में मनुष्य को हार न मानकर अपना फील्ड बदल देना चाहिए, ये उसमें करना चाहिए।
हुँ, हुँ। जी।
और हार मानकर सब कुछ छोड़ के बैठ जाना ये भी उचित नहीं है हमेशा। और जैसा मैंने कहा, एक फील्ड, अब ये उसको स्वीकार ये करना पड़ेगा, this is not my field, दूसरा मेरा फील्ड है, उसको चुन लें, उसमें प्रयास करेंगे तो जल्दी सफलता होगी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ऐसा कईयों के साथ हुआ है कि बिजनेस में ही एक तरफ चले वो कि ये काम मुझे लेना है, उस तरफ उसको सफलता नहीं मिली, फिर किसी अच्छे व्यक्ति ने उनको सजेस्ट किया ये नहीं ये करो, तुरंत तीव्र गति से आगे बढ़ गए।
जी। हुँ, हुँ।
स्टूडेंट लाइफ में भी यही होता है, एक व्यक्ति एक फील्ड चुनता है। देखिए, दो चार कहानियां ऐसी आती हैं बच्चों की, माँ बाप भी तंग होते हैं कि पहले इसने कहा मैं तो इंजीनियरिंग करूँगा, अभी भी एक कहानी ऐसी है, 2 साल करके लड़की बोर हो गई। 2 साल के बाद कहा नहीं मुझे मेडिकल में जाना है, डॉक्टर बनना है। 2 साल वहाँ भी करके घर वापस आई। फिर कहा नहीं मैं ये कॉमर्स बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, CA बन के लोग बहुत कमा रहे हैं, मैं तो CA करूँगी। फिर कॉमर्स शुरू किया पढ़ना और CA का एग्जाम देने लगी। वहाँ सफल नहीं हो रही क्योंकि वो उसका फील्ड वो नहीं था। आखिर फिर उसने एक छोटा बिजनेस किया।
हाँ, हाँ।
बच्ची को उन्होंने कहा तुम आजकल बहुत सारे बिजनेस हैं, घर से ही होते हैं, तुम शुरू करो। अब उसमें वो चमकने लगी और बहुत जल्दी उस फील्ड में 1 साल में वो आगे बढ़ गई अच्छी तरह से।
हुँ, हुँ।
तब उनको समझ में आया कि इसका ये फील्ड था नहीं।
जी।
उसकी इच्छाएं होती थी कि सब लड़के इंजीनियर बन रहे हैं, लड़कियां, मैं भी तो बनूं।
हुँ, हुँ।
अब फिर देखा नहीं उसमें बहुत हार्ड है, मैं सब डॉक्टर बन रहे, बहुत अच्छी सेवा का मौका मिलेगा, गांव-गांव में जाके सेवा करूंगी। फिर देखा वो भी बड़ा टफ है। <laughs> तो ये मेंटेलिटी भी लोगों की बदलती रहती है। लेकिन जैसे ही उसको एक फील्ड दूसरा मिला, सफल हो गई।
जी, जी।
तो ऐसा मनुष्य को सोचना चाहिए।
इनके साथ भी, इस बहन के साथ भी ऐसा था भ्राता जी कि कई जगह ये अप्लाई कर चुकी है, कई फील्ड देख चुकी है, लेकिन अभी तक कुछ हुआ नहीं है तो निराश हो गई है। आपने जैसे कहा कि एक फील्ड हर एक के लिए नियत है, कैसे समझा जाए कि मेरे लिए यही फील्ड उचित है, कौन मार्गदर्शन दे, मैं खुद कैसे समझूं ताकि मेरा टाइम भी वेस्ट ना हो और मैं ऐसे निराश भी ना हूँ?
ऐसे में Rajyoga सीखकर, या यदि उन्होंने Rajyoga सीखा हुआ है तो रोज सवेरे 4 बजे उठकर Meditation करें।
जी।
बस मन में ये एक संकल्प है, ये परमात्मा के समक्ष रख दें कि मुझे एक ऐसा सुंदर फील्ड आप दें जिससे मैं निरंतर सफल होकर खुशी भी प्राप्त करूं और जीवन में कुछ कर सकूं। और फिर वो सिंपली इस थॉट को एक तरफ रखते हुए Meditation करे, योग अभ्यास, परमात्मा से जुड़े, उसकी शक्तियां प्राप्त करे, उसे प्यार भरी बातें करे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
एक समय आएगा जल्दी उसकी बुद्धि में वो सब आने लगेगा और इतना तेजी से आएगा कि वो कन्विंसिंग होगा, उसको वो रिजेक्ट या इग्नोर नहीं कर पाएगी।
हुँ, हुँ। जी। हुँ।
और तब बस उसको स्वीकार करके कि परमात्मा की ओर से ये इंट्यूशन है, ये इशारा है, वो करेंगी तो बहुत अच्छा होगा। लेकिन अमृत वेले ये काम करना पड़ेगा रोज।
जी।
ऐसे व्यक्ति को कम से कम 3 मास तक रोज सवेरे 4 बजे उठकर अच्छा Rajyoga का अभ्यास करना पड़ेगा।
हुँ, हुँ।
इससे बुद्धि भी क्लीन हो जाएगी और वो जो असफलता का एक निगेटिव इफेक्ट है वो भी समाप्त हो जाएगा।
हुँ।
उसको समाप्त करना भी जरूरी है, नहीं तो कभी ऐसा भी हो सकता है कि वो चीज़ फिर उभर कर उसके सामने आ जाए और जब एक सुंदर फील्ड उसको मिले तो कहीं ना कहीं वो उसके मार्ग में बाधा उत्पन्न करे।
जी,
ऐसे हमने कई पहलवान देखे, बेचारे 20 बार कुश्ती लड़े, 20 बार हार गए, हाथ पे हाथ रख के बैठे थे, छोड़ो ये पहलवानी वहलवानी, अपना जो काम है वही करें, उसमें तो आगे बढ़ें।
जी।
लेकिन फिर कहीं उन्हें ऐसा एक मार्गदर्शक कोई उस्ताद कहते हैं वो मिल गया, उसने उसको ऐसे दांव पेंच सिखाए कि वो पहली बार से सफल होने लगा।
जी, जी, जी। हम्म।
तो ऐसा भी कभी कभी होता है। और थोड़े दिन के बाद वो अपनी हार को भूल गया।
हम्म।
लोग जो उसकी मजाक बनाते थे, अब 20 बार जो हारेगा तो लोग तो कहेंगे देखा जी फिर अखाड़े में उतर गया है, मकोड़ी पहलवान है, इसे कुछ होगा तो नहीं, फिर हार खा के वापस आएगा जल्दी मुंह लटकाए हुए। लेकिन उसके इफेक्ट को उसने जल्दी से ख़त्म कर दिया। और वो ये जब लोग ऐसे कमेंट्स करते थे तो वो मुस्कुरा के आगे बढ़ जाता था।
जी।
हमें दिखाई देता था, हम लोग भी उसे देखते थे, हम छोटे बच्चे थे, कि ये उसकी विशेषता, उस पर इसका कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि तुम जीते या हारे, हमें तो कुश्ती लड़ना है बस।
ये उनकी विशेषता थी मतलब। <laughs> <laughs> जी, मतलब हर एक को Rajyoga की आवश्यकता है कि सुबह उठ कर के अच्छा योग करें तो स्पष्ट हो जाएगा कि किस मार्ग पे जाना है और सफलता भी निश्चित हो जाएगी।
मिल जाएगा।
अरे भ्राता जी, इसी सफलता की सुंदर बात के साथ पहले मेल की ओर लिए चलता हूँ। ये चंदना जी हैं, हमें कहती हैं ये कि भ्राता जी एक मेरा प्रश्न है कि बाबा के साथ मैं सर्व संबंधों का प्रैक्टिकल अनुभव कैसे करूं और साथ ही निरंतर उनके साथ का अनुभव कैसे हो सकता है, कृपया इस पे प्रकाश दें। चंदना जी हैं।
चंदना जी बड़ा भारी प्रश्न किया है।
जी।
<laughs> निरंतर परमात्मा से मिलन करना, निरंतर उसके साथ का अनुभव होना, देखिए बहुत बड़ा लक्ष्य है और इस लक्ष्य को पाने के लिए इन्हें मेहनत भी अच्छी करनी पड़ेगी, क्योंकि ये एक योगी की बहुत श्रेष्ठ उपलब्धि होती है कि वो परमात्मा से अपने सर्व संबंध जोड़ ले। माता भी वही, पिता भी वही, फ्रेंड भी वही, सदगुरु वही, शिक्षक भी वही, भाई भी वही, प्रियतम भी वही, माँ भी वही, सब कुछ तुम हो मेरे। जैसे मीरा ने गाया था, मेरे तो एक गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, ऐसे ही इस आत्मा के मन से भी ये निकलने लगे, मेरा तो एक शिव बाबा, एक परम पिता, दूसरा कोई नहीं। बड़ी चीज है। संसार में मनुष्य का विस्तार बहुत है, संबंधों का भी विस्तार है, तो वस्तुओं का भी बहुत विस्तार है। इन दो चीजों में मनुष्य की बुद्धि लिप्त है। कुछ तृष्णाएं भी उसके पास हैं, कुछ इच्छाओं को भी वो पूर्ण करना चाहता है, कुछ उसका अपना लक्ष्य भी होता है। अब इस एक महान उपलब्धि के लिए उससे पहले तो चारों ओर से अपने को डिटैच करना पड़ेगा। बाबा मेरा है, बाबा माना भगवान, वो मेरा है, मेरा और कुछ नहीं, मेरा कुछ भी नहीं संसार में। सबसे ये विनाशी भावना की एक गुड फीलिंग, सब विनाशी हैं।
पदार्थ जो भी उनके पास साधन है वो यूज करने के लिए, बाकी उनमें विनाशी भाव ये सब नष्ट होने वाले यूज करने के लिए मुझे मिले। इससे क्या होगा, उनकी बुद्धि में इन पदार्थों के लिए डिटैचमेंट रहेगा। और जो संबंध हैं, अब एक व्यक्ति के बहुतों से संबंध रहते हैं, 50 से तो रहते ही हैं। अब संबंधों से तो अलग कोई जा नहीं सकता। ऑफिस में भी काम करना तो 5-7 लोगों के साथ काम करना है, घर में भी रहना तो व्यक्तियों के साथ रहना है। सब आत्माएं हैं, आत्मिक भाव, ये बहुत बड़ी प्रैक्टिस है स्पिरिचुअलिज्म में कि सब आत्माएं हैं। पिता वो भी आत्मा, माँ वो भी आत्मा। जैसे श्रीमद् भगवत गीता में कहा ना, जब अर्जुन को मोह हुआ कि मैं भीष्म पितामह पर बाण चलाऊं, मैं गुरु द्रोणाचार्य पर बाण चलाऊं, अपोजिट सेना में भी उसके कई रिलेटिव थे, इन पे बाण चलाऊं, इनसे तो हम बहुत प्यार करते आए हैं, इन्होंने तो हमें फलाने समय पे साथ दिया था, इनको मारूं मैं? तो भगवान उन्हें ज्ञान देते हैं, तुम किसी को नहीं मारते, ये आत्मा मरती नहीं, जलती नहीं, सूखती नहीं, ये भीगती भी नहीं, ये तो सब आत्माएं हैं जिसे तुम भीष्म पितामह कह रहे हैं, जिसकी गोद में तुम खेले थे, जिसने तुम्हें बहुत प्यार दिया, गुरु द्रोणाचार्य जिसने तुम्हें सब कुछ सिखाया, नो डाउट तुम्हारा उनसे बहुत प्यार और सम्मान है, लेकिन वो तो सब आत्माएं हैं। तो अर्जुन को एक आत्मिक भाव में स्थित कर दिया। ऐसे ही इनको भी या हम सबको आत्मिक भाव में स्थित होना पड़ेगा, तब देहधारियों से बुद्धि का लगाव हटेगा, अन्यथा हटता नहीं है।
जी जी।
और स्वयं भी अशरीरी होने का बहुत अच्छा अभ्यास करना पड़ेगा। मैं आत्मा हूँ, ये देह मुझे एक माध्यम के रूप में मिला है, ऐसे देह मैंने अनेक लिए हैं और छोड़े हैं, इस फीलिंग में रहना होगा। और फिर एक एक संबंध परमात्मा से जोड़ा जाए, एक एक संबंध पे इनको चिंतन करना है। वो मेरा पिता है, एक्सेप्ट करें, आत्मा का पिता वही है, उस पर मेरा अधिकार है तो उसका सब कुछ भी मेरा है। वो मेरा परम शिक्षक है, सत्य ज्ञान उसके ही पास है क्योंकि वो ज्ञान सागर है, वही मुझे सत्य ज्ञान दे रहा है। तो और सब जो हैं ज्ञान दुनिया के, उनसे बुद्धि डिटैच। वही मेरा परम सदगुरु है, वही मुझे सत्य मार्ग दिखा रहा है। तो और सब जो गुरु संसार में हैं, जिनको पकड़ा हुआ था और जिन्होंने भगवान से भी छुड़ा दिया था, देखिए मैं खुले में ही कह देता हूँ ये बात कि गुरु बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो ये कहते हैं मुझे याद करना, उसे याद करना ये नहीं, ये गड़बड़ हो रही है। तो वही मेरा परम सदगुरु है, वही मेरा सुप्रीम फ्रेंड है, माँ भी वही है। ये स्वीकार करके वो मेरा है, उसके प्यार में मग्न होना होगा, तब उससे सर्व संबंधों की स्वतः ही अनुभूति होती रहेगी। तो थोड़ा सा मेहनत का सब्जेक्ट है।
जी।
और रही बात कि वो सदा मेरे साथ है, इसके लिए भी ये प्रैक्टिस करनी होगी कि वो सर्व शक्तियों सहित और अपनी हजार भुजाओं सहित मेरे साथ है, या वो मेरे सिर पर सदा छत्र छाया के रूप में स्थित है। इसके लिए लंबा योग अभ्यास इन्हें करना पड़ेगा, ताकि जब भी ये उसे याद करें या उसका आह्वान करें, उनकी उपस्थिति, उनकी प्रेजेंस इनको फील होने लगे। तब धीरे धीरे इनको ये अवेयरनेस होगी, ये इसको हम कहते हैं नशा चढ़ेगा कि सर्वशक्तिवान मेरे साथ है।
बहुत बहुत शुक्रिया भ्राता जी आज के सुंदर प्रकाश के लिए। हम भी चाहेंगे कि हमारे सभी दर्शक निरंतर परमात्मा की याद में मग्न रहें और इन सुंदर बातों का अवश्य अभ्यास करें और इन्हें धारण करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मित्रों, यदि भक्ति मार्ग में हम देखें तो सचमुच भक्त आत्माएं कितनी मग्न रहा करती थीं। हमारे भी मन में चाहना पैदा अवश्य होती है कि हम भी ईश्वर की याद में ऐसे ही मग्न रहें। क्या संसार में रहते हुए अपने कार्य को करते हुए ये सहज हो सकता है? निश्चित रूप से हो सकता है, क्योंकि भक्त आत्माएं जो भक्ति मार्ग में थीं वो भी तो संसार में ही थीं, गृहस्थ में थीं। जब वो ये कार्य कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते। आवश्यकता है इसकी महत्ता को समझने की कि क्या ईश्वर की याद में ऐसे डूबे रहने की आवश्यकता क्यों है। जब हम ऐसे डूबे रहेंगे तो सचमुच अतीन्द्रिय आनंद भी प्राप्त करेंगे और संसार में रहते हुए, जहाँ से हमने शुरुआत की थी, सफलता अर्जित करेंगे। जिस भी फील्ड में हम रहेंगे वहाँ सहज रूप से हमें सफलता प्राप्त होगी। तो कहते हैं कि जहाँ ईश्वर का साथ है वहाँ असफलता तो हो ही नहीं सकती, वहाँ सफलता अवश्य होती है। तो क्यों ना हम एकाग्रता के माध्यम से, पवित्रता के माध्यम से अपनी एकाग्रता को बढ़ाते चलें और साथ ही शुरुआत वाली बात, समय रूपी अनमोल हीरे को और साथ ही धैर्य रूपी मोती को अपने जीवन में धारण करके रखें, ताकि जीवन हमारा शिखर की ओर बढ़े, सफलता की ओर बढ़े। कल पुनः आपसे मुलाकात होगी, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार।
धैर्य और दृढ़ मनोबल से कर दे तू पल भर में मुश्किलें आसान। कथनी समकरनी के पावन जल से स्वर्ग बन जाएगा सारा ये जहान, सारा ये जहान। कहता है ये समाधान, समाधान, समाधान।